बाबा धीरेन्द्र शास्त्री तो पटना एयरपोर्ट पर उतरकर भौकाल मचा दिए हैं, गुलाब का फूल फेंक कर उनका स्वागत किया गया। लेकिन भाई साहब, ये सोशल मीडिया का जमाना है और सोशल मीडिया पर लोग बाग पूछ रहे हैं कि तेज प्रताप भैया का जो DSS था, जिसका नाम धर्मनिरपेक्ष सेवक संघ था, वो DSS कहाँ छुपा हुआ है? क्योंकि उन्होंने इस बात का पूरा नारा लगाया था कि अगर पंडित धीरेन्द्र शास्त्री यहां पर आते हैं तो हम लोग उनका खिलाफत करने का काम करेंगे। और सोशल मीडिया पर tejpratap yadav जी से लोग ये भी पूछ रहे हैं कि आप जो वीडियो रिलीज करके पूरा भौकाल और गदर काटने वाले थे, वो वीडियो अब तक आपने रिलीज क्यों नहीं किया है? देखिए, DSS का फुल फॉर्म tejpratap yadav जी ने रखा है धर्मनिरपेक्ष सेवक संघ। अभी अभी Facebook पर टहल रहे थे, एक आदमी लिखा था धीरेन्द्र शास्त्री सिक्योरिटी, एक आदमी लिखा था धीरेन्द्र शास्त्री संगठन। और ये जब हम पढ़े तो हमको लगा कि देखिए, खबर के साथ साथ हमें यह भी बताना पड़ेगा कि सोशल मीडिया की जनता क्या कर रही है। सोशल मीडिया की जनता जो पटना में है वो तो नौबतपुर में जाकर पलथी मारकर बैठ गई है, इस बात का इंतजार कर रही है कि बाबा आएंगे तो कुछ वचन बोलेंगे और हम लोग सुनकर मंत्रमुग्ध हो जाएंगे। लेकिन जो जनता गुड़गांव में है, दिल्ली में है और पटना से बाहर है, वो जनता सोशल मीडिया पर बाबा धीरेन्द्र शास्त्री के तस्वीर के साथ ये कैप्शन डाल रही है कि tejpratap yadav जी का DSS और खुद tejpratap yadav जी कहां हैं, वो लोग दिख क्यों नहीं रहे हैं। अब आप सोच रहे होंगे कि हम tejpratap yadav जी का बात काहे कर रहे हैं, इसीलिए कर रहे हैं क्योंकि देखिए, DSS tejpratap yadav जी का संगठन है, उसका पुनर्गठन अभी पांच दिन पहले हुआ था और DSS के जो सारे लोग हैं वो लाठी लेकर ऐसे एकदम परेड कर रहे थे ऐसे करके, और वो लोग कह रहे थे कि धीरेन्द्र शास्त्री जी को एयरपोर्ट पर ही घेर लिया जाएगा, लेकिन अभी कोई भी नहीं दिख रहा है, कोई भी नहीं घेर रहा है। और इसीलिए सोशल मीडिया की जो जनता है वो पूछ रही है कि क्या DSS वालों ने ये मान लिया है कि पंडित धीरेन्द्र शास्त्री उन्माद नहीं फैलाते हैं? क्योंकि देखिए, DSS का नाम है धर्मनिरपेक्ष सेवक संघ और DSS ने कहा था कि अगर धीरेन्द्र शास्त्री कुछ गड़बड़ करेंगे तब हम उनका घेराव करेंगे, और आज जब वो आए तो उनका घेराव नहीं हुआ। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब यह है कि पंडित धीरेन्द्र शास्त्री कुछ भी गड़बड़ नहीं करते हैं, वो गड़बड़ नहीं बोलते हैं और वो सिर्फ और सिर्फ सनातन धर्म का प्रचार करते हैं और सनातनी को एकदम से जागरूक करने का काम करते हैं। सोशल मीडिया पर देखिए मीम्स की बाढ़ आई हुई है। DSS का फुल फॉर्म कोई धर्मनिरपेक्ष सेवक संघ मानने को तैयार ही नहीं है। लोग बाग लिख रहे हैं कि देखिए DSS का मतलब है धीरेन्द्र शास्त्री सिक्योरिटी, मतलब वो संघ, वो, वो ग्रुप जो धीरेन्द्र शास्त्री जी को सिक्योरिटी देगा। कोई लिख रहा है धीरेन्द्र शास्त्री संगठन, मतलब वो जो संगठन है वो धीरेन्द्र शास्त्री जी के लिए बनाया गया है। कोई लिख रहा है कि tejpratap yadav जी देखिए बहुत पूजा पाठ करने वाले व्यक्ति हैं और वो ऐसा कर ही नहीं सकते हैं कि पंडित धीरेन्द्र शास्त्री या फिर किसी ऐसे बाबा का विरोध करें जो सनातन धर्म का प्रचार कर रहे हो। ऐसा तो वो करेंगे नहीं, क्योंकि वो महीने में दो चार दिन तो खुद भी मथुरा और वृंदावन का ट्रिप कर लेते रहते हैं। मिला जुलाकर सोशल मीडिया की जनता मीम्स बना रही है, tejpratap yadav जी के DSS को खोज रही है और धर्मनिरपेक्ष सेवक संघ अब धीरेन्द्र शास्त्री संगठन और धीरेन्द्र शास्त्री सिक्योरिटी बन गया है। और सोशल मीडिया की जनता जो पटना में नहीं है, जो नौबतपुर नहीं जा पाई, वो सोशल मीडिया पर गदर काटे हुए है और सब लोग एक सुर में पूछ रहे हैं कि DSS कहां गायब हो गई, क्यों DSS ने जाकर पटना एयरपोर्ट पर पंडित धीरेन्द्र शास्त्री का विरोध नहीं किया। और देखिए, मनोज तिवारी ने पंडित धीरेन्द्र शास्त्री के साथ जब वो आए तो उन्होंने ये बयान दिया कि वो tejpratap yadav को खुद ही बुलाएंगे ताकि तेजप्रताप जी आकर धीरेन्द्र शास्त्री जी की हनुमंत कथा सुने और उनको अच्छा भी लगे। मिला जुलाकर हम आपको सारी पल पल की अपडेट दे रहे हैं, आप Janta Junction सिर्फ देखते रहिएगा। बहुत बहुत धन्यवाद।